शरी गनेशा यनमहा, यह राशी फल चंदर राशे पर आधारित है, चंदरमा मन के कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते हैं वो चंदरमा की स्तिती लेकर आती है, और इस वजे से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करत और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं इस दिन चंद्रमा की position ठीक नहीं रहेगी चंद्रमा इस दिन फोर्थ house में रहेंगे इससे आप इस दिन मानसिक तोर पर काफी disturb रहो आपके अच्छे भले काम किसी गलट decision से बिगड सकते हैं इसलिए इस दिन आपको महत्वपूर्ण निर्ने लेने से बचना चाहिए और कहीं निवेश करना है तो जोखिम नहीं उठानी चाहिए अगर आप निवेश करना ही चाहते हैं आपको जोखिम उठाना जरूरी है त अगर आप साउधानी बरत्ते हुए किसी की राय लेकर महत्वपूर्ण कामों को करते हैं तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आज आपका व्यापार अच्छा चलेगा मुनाफा भी अच्छा ही होगा आपके व्यापार में आप मेहनत करोगे और उसके मुताबिक आपको फल भी मिलेंगे तो देखा जाए तो व्यापारियों के लिए दिन अच्छा ही है इस दिन आप शौपिंग कर सकते हैं बड़ी खरेदारी भी कर सकते हैं इन सब चीजों के लिए समय अच्छा है अगर नोक्री पेशा लोगों की बात करे तो नोक्री पेशा लोगों में बीजी रहना है ज्यादा बाते ना करें अपने काम से काम रखे तो ज्यादा अच्छा रहेगा इस दिन आपको अपने काम के क्षेत्र में कर्म ज्यादा करना होगा लेकिन उसका रिजल्ड भी आपके लिए अच्छा ही रहेगा आर्थिक स्तिति के हिसाब से ये दिन आप आपके लिए अच्छा है आपकी आर्थिस्तिती इस समय में मजबूत रहेगी इस समय में अगर आप नोकरी ढूंड रहे हैं तो आपको मन मुताबिक जौब भी मिल सकती है लेकिन प्रयास करना पड़ेगा इस समय में आपको आपके कर्म के ही फल मिलेंगे बिना कर्म के फल न आपकाई में मन ना लगने की शिकायत रह सकती है मन में कई प्रकार के विचार आ सकते है मन भटकने की भी पूरी संभावना रहेगी इस समय में हलका भोजन करना आपके लिए अच्छा रहेगा और अगर तनाव महसूस हो तो एक दो मिनट तक डीप ब्रिधिंग जरूर करे इस से तनाव को दूर करने की कोशिश की जा सकती है दोस्तो इस समय में अगर मैरीड लाइप की बात करते है तो मैरीड लाइप बढ़िया रहेगी एक दूसरे के बीज प्यार बढ़ेगा अच्छा ताल मिल रहेगा घर में खुशनुमा माहोल रहेगा दिन काप ही अच्छ ना पोचे वो रिष्टे असल में रिष्टे होती है जहां सच्चा प्यार होता है और जहां सच्चा प्यार होता है वहां खुद से ज्यादा अपने पार्टनर की चिंता होती है और वो रिष्टे आसानी से तूट भी नहीं सकती और ये चीज़े अपने आप होती है आज की चीजों पर ध्यान ना दे इन्हें ज्यादा सिरियसली ना ले थोड़ा ध्यान जरूर रखे ताकि आपके हाथ से कोई बड़ा नुकसान ना हो आज के दिन के लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना आपको बहुत अच्छा रहेगा और दो नंबर इस दिन आपके लिए लखी और भगवान से आपके लिए और आपके अपनों के लिए प्रार्थना जरूर करें दोस्तो प्रार्थना में काफी शक्ती होती है अपनी प्रार्थना पर हमें विश्वास होना चाहिए दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल क कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बा भागय का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भागय उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बह इसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मकता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें नुक्सान उठाना पड़ता है, जिसकी वजे से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते है दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर सी आते है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरह से साप रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन आईना तस्वीरे इलेक्ट्रोनिक सामान सोफा कुरसी टेबल पलंग घडी जाडू गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी पर जवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है, तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा, तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके, हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है, तरक्य ला सकते हैं, धन ला सकते हैं, मा लक्ष्मी जी का प्रवेश अमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद.